एक बार जरा coal india पर व्यू दें, क्योंकि काफी अच्छी रैली बनी है इसमें।
बहुत अच्छा सवाल पूछा दीप। दो चीज़ पहले बताना चाहता हूँ। पहली चीज़ तो coal india में आज 5.25 रुपये का डिविडेंड है, एक्स डिविडेंड हो रहा है, वो ध्यान रखें तो 5-5.25 रुपये तो वैसे ही आज कम हो जाएगा, ठीक है, पॉइंट नंबर 1।
आज कम हो जाएगा,
क्या कल 4% घटना वाजिब था? अब इसमें दो चीज़ें, coal india का आप जब भी विश्लेषण करें, और हम बहुत लंबे समय से coal india का विश्लेषण करें जब से ये लिस्ट हुआ है, दो चीज़ें आपको देखनी होती है, एक प्राइस और दूसरा वॉल्यूम, ठीक है। अब इस बार क्या हुआ, घटने की एक वजह थी, लोगों को लगा कि जो ई ऑक्शन होते हैं, इस ई ऑक्शन में प्रीमियम कम हो रही है, जिस भाव पे कोयला बेचा जाता है ई ऑक्शन में वो कम होता है, वो coal india के लिए नुकसान की बात है। लेकिन कल कॉनकॉल में मैनेजमेंट ने कहा कि भले ही वो प्रीमियम कम हो रही है, लेकिन वहाँ वॉल्यूम आपके बढ़ रहे हैं, तो वो ऑफसेट हो जाता है, तो आपकी कमाई में अंतर नहीं आएगा।
बढ़ रहे हैं, करेक्ट।
प्रीमियम कम हो रही, वॉल्यूम बढ़ रहे हैं, तो ठीक है, ई ऑक्शन वाली चिंता खत्म। अब आइए, आपने कहा कि 78 लाख टन करोड़ टन से, हाँ 1 करोड़ टन में से, यानी कि 1% आपका कोयले का प्रोडक्शन जो आप इस साल का वित्त वर्ष 2024 का सोच कर चल रहे थे वो कम होगा।
78 करोड़ टन से 1 करोड़ टन मिस होगा,
लेकिन साथ ही मैनेजमेंट ने ये बहुत साफ साफ कहा है कि वित्त वर्ष 2025 में तगड़ी गाइडेंस है, वो 9% की गाइडेंस है, 9% तो मतलब वो 9% की गाइडेंस उन्होंने तगड़ी वाली दी है।
तगड़ी गाइडेंस। यस
तो अब ठीक है, इस साल में अगर आपका मेंटेन हो गया, 1-8% कम भी हो गया, लेकिन आपको तो फ्यूचर को देख के करना है। तो मुझे लगता है फ्यूचर की जो ग्रोथ गाइडेंस रखी है वो काफ़ी मजबूत रखी है, तो वो बाजार को पसंद आएगी। सो I don't think कि यहाँ से और गिरावट की जगह। अच्छा, एक और चीज़ है, डिविडेंड, जो coal india का हमेशा से एक बड़ा हथियार रहा है इन्वेस्टर्स को खुश करने का।
यस, बिल्कुल।
अभी भी आप उम्मीद करके चल सकते हैं कि निफ्टी की कंपनियों में वन ऑफ the best होगी डिविडेंड देने में। मेरे ख्याल से डिविडेंड यील्ड के हिसाब से coal india, आईटीसी, ये कुछ एक कंपनियां हैं जिनको आप पकड़ नहीं सकते। सो I think मुझे नहीं लगता कि यहाँ से कोई बहुत गिरावट वाली बात है। इनफैक्ट थोड़ा नीचे आए तो यहाँ पर खरीदने।